हाई फ्रेंड्स, कंजंग्सन की इस तीसरी क्लास में ससी एक्जाम से पूछे जाने वाले जो गेमर के छोटे-छोटे रूल से उनको हम डिसकस करते हैं और आगे बढ़ते हैं देखेगा, देखो सबसे पहला रूल देखो बड़ा ही आसान सा एक रूल आता है, रूल आपका वर्ड हैं आपका अल्दो, वर्ड हैं अल्दो और दो, अल्दो और दो, दियान रखना कि अल्दो और दो के बाद में आपको एक्जाम के अंदर क्या करेगा कि बट लगा करके आपको देदेगा, दियान रखना कभी भी अल्दो और दो के बाद आपको बट का यूज नही करना है या तो अल्दो और दो के बाद में कोमा यूज करिए या अल्दो और दो के बाद में आप यट का यूज करिए आप कोमा और यट दोनों साथ में यूज हो रखा है तब भी सही है गलत नहीं होगा लेकिन आप बट का यूज नहीं या कोमा यूज करो या आप याट का यूज करिए ठीक है ना अल्दो और दो एक दूसरी बात ये भी ध्यान रखना कि अल्दो और दो से जब सेंटेस आपका स्टार्ट होता है तो वहां इनवर्जन भी आपको नहीं करना है हो सकता है आपको एक्जाम में वहां पर इन कर दे कैन यू गो इस तरीके से करके आपको वहां पर आगे बट लगाके दे सकता है तो आपको जहां होना ची कि अल्दो और दो के बाद आपको इन वर्जन नहीं करना है ठीक है न क्योंकि इन वर्जन तब करते हैं जब या तो negative कोई भी word से आप कोई adverb बगेरा से sentence को start करते हैं चीक है न या कोई adverb बप ले से sentence start करते हैं तब जाकर हम वहां पर inversion करते हैं clear है तो या inversion को आप नहीं करना है और अल्दो और दो के बाद में आपको यहां पर but भी use नहीं करना है या तो अकौमा यूज करिए या आप क्या यूज करिएगा? यट यूज करिएगा. क्योंकि although और दो का you sense वैसा ही है जैसा कि आपके sentence में but का sense होता है. जैसे देखिएगा. question देखो किस तरीके से बनता है? देखे, question को देखो. although these rooms are in need of repair. आप कहरे do anything about them. तो क्या कर दी है? आपने sentence को although से start कर दिया और उसके बाद आपने क्या कर दी या? यहां पर but लगा दिया. तो although से जब sentence start करेंगे तो आपको यहां पर but का use नहीं करना है. यह तो आप यहां पर coma लगा लगा दीजिए और यहां पर आप यट लगा दीजिए कुमा और यट में से कुछ भी एक आप यूज है वो कर सकते हैं दूसरी बात देखो अल्दो से सेंडल स्टार्ट हुआ तो यहां इन्वर्जन नहीं करना ऐसा नहीं कि अल्दो आर दीज रूम्स इन डॉप रिपेर ऐस डिज नॉट वांट वांट तो एनिधिंग अबाउड देम लेकिन जो ओनर है इस बारे में वो कुछ भी नहीं करना चाहता देखो बट का जो सेंस होता है यदि मालो आपने यहां और दो का यूज है वो नहीं किया होता तो बट से भी आप सीधा सेंटेंस आप बना सकते हो इस तरीके से भी आप इस सेंटेंस को कह सकते है यदि वहां पर ओल्दो और दो नहीं लगाओ और यहां पर सिर्फ बट लिखा हुआ है तब भी सेंटेंस आपका करेक्ट होगा यदि भी उसने काफी दिनों से खाना नहीं खाया था देखो अगला सेंटेंस क्या दे रखा है अब यहां पर क्या कर दिया कि बट की बजाए आपने यहां पर देयर फोर लगा दिया तो देयर फोर आपको यूज नहीं करना है आपको यहां पर क्या यूज करना है या तो यट यूज करिए या सिर्फ कौमा यूज करिए दोनों में से एक ही आएगा जरूर नहीं कि यह नहां पर आप यह टी यूज करें सिर्फ कोमा लगने पर भी सेंटेंस सही हो जाएगा दो ही हैजन्ट इचन फो मैनी डेज ही लुक्ट स्ट्रॉंग एंड हैल्दी तापके यद भी काफी दिनों से उसने खाना है वो नहीं खाया था फिर भी वो कैसा दिख रहा था स्ट्रॉ और हैल्दी वो दिख रहा था क्लियर है इस सेंटेंस में आप बट से भी सेंटेंस बना सकते थे कि हैजन्ट इचन फो मैनी डेज बट ही लोक्ट स्टॉंग एंड हैल्दी इस तरीके से भी सेंटेंस बन जाता है तो अल्दो का नियम जो आप यूस करते हैं और याप को वह पर बट का यूज़ करना होता है देगे ना बहुत ही सरल रूल्स में बहुत सारी गहराई होती है और भी इसके बहुत सारे ग्रैमेटिकल टरम्स हैं लेकिन अभी आपके ऐसे सी एक्जाम्स को नजदीक देखते हुए हम केवल रूल्स को पढ़ रहे हैं जो एक्जाम्स में स अभी सेंटेंस में क्या कर दिया आपने कि अल्दो आई एंज़ोड माई स्टेंस को स्टार्ट कर रहे हो तो यहां पर आपको बट का यूज़ है वो नहीं कर सकते क्वेसन पूछा गया ससी सी पियो मैंस एक्जाम टूथाउजन थर्टीन के अंदर देखो यहां दो चीज़ ध्यान रखने की होगी देखो एक बात यहां पर ध्यान रखना आपको पता होना चाहिए कि एंज़ोड के बाद आप क्या करते हो रिफ्लेक्सी प्रोनाउन का ज किया जाता है जब आगे कोई प्रेपजिशनल फ्रेज आता हो या अड़वरीबिल कोई उस तरीके से कोई फ्रेज आता हो यहां पर इस एंज़ोड का ओल्रेडी आपने ऑब्जेक्ट दे रखा है क्या माइ स्टे तो इसलिए आप यहां पर आई एंजोड माई सेल्फ माई स्टे आप इसमें नहीं कह सकते यदि एंजोड के बाद उसका खुद का ओब्सेक्ट दी मौजूद है तो वहां पर रिफ्लेक्सिव प्रूना उनका यूज़ है वो नहीं किया जाता तो यहां पर एक तो यह सेंस आपको ध्यान रखना एक यहां पर सीधा है देखो कम होम ह हो जाता कम टू हिज होम हो जाता इस तरीके से तो गो और कम के बाद में जब होम आता है तो वहां पर टू का यूज़ नहीं करना होगा ठीकिन यह भी आपको ध्यान रखना है तो यहां ऑल्दो आ गया तो आपको यहां पर बट का यूज़ है वो गलत हो जाएगा यहां य थिस बुक्स नौट यूजड़ ईूजड़ चुड़ेंट स्कूरों के अब करते हैं यह को उनके शौर्ड ना इसा उद्बpex का ह다가 को उनका किया आहिसा होकानी तो यह उनका किया उन्हें skrrborत नियुजड़र नहीं तो बट की जगर, यहा तो यहिट लगा दीजीगा, यहा ख हमाला का दीजीगा question पूछा गया SACCGL pre 2014 के exam में देखो next question देखेगा although these rooms are in need of repair but the owner does not take any notice of their condition question की language हलके सी इसने change कर दी और change करके question पूछ लिया SACCHSL 2017 में question same देखो यह वाला question और इससे पहले जो हमने example में question लिया same question दिया exam का path sentence का हलका सापूल का change कर दिया although these rooms are in need of repair but the owner does not take any notice तो यहां पर क्या है but का इस्तेमाल आप नहीं करेंगे कॉमा अल्रेडी लगा हुआ है तो या तो मा रखेगा या आप यह रखेगा clear दोनों साथ में हैं तब भी कोई प्रोब्लम नहीं है देखो question number four although the model GST has been the subject wise scrutiny and debate but most of the discussions have been centered on its road to passage or on its larger form and structure देखिए क्या किया है sentence में although the model GST has been subject wide scrutiny and debate अब आपने क्या कर दिया but लगा दिया तो although का इस्तेमाल जब करते हो तो उसके बाद में आपको but का use है वो नहीं करना है question आपके IBPS bank PO 2017 के paper के अंदर आपको यह question पूछा गया था देखिए अगला question क्या कह रहा है देखो although unable to present any convincing evidence internationally but Raul Pinti has managed to convince itself that New Delhi remains hostile to idea of Pakistan तो क्या question के अंदर क्या गलती जारी देखो although से आपने sentence को start किया और वापिस आपने but लगा दिया तो ध्यान रहे कि although का इस्तमाल जब हम करते हैं तो आपको वहाँ पर but का use नहीं करना है या तो yet use करिए या आप वहाँ पर coma use करिए कितना आसान और एक सरल सा rule है जो आपके exams में बार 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 पूछा जाता है ठीक है चलिए ज्यांदे यहां हम केवल SSC के उन questions को पढ़ रहे हैं जो बार बार आपको repeat किये जाते हैं बार बार exams में आपके पूछे जाते हैं देखो अगला जो rule है आपका देखो इस rule में क्या है देखो जो words आप use कर रहे हैं ये तो negative words है देखो आपने sentence seldom से आपका start होगा seldom seldom में क्या होता कि seldom के बाद यदि आपने if लगा रखा है तो आपको आगे never का इस्तमाल नहीं करना है आपको use करना है ever क्या use करना है ever use करना है तो seldom के साथ if आएगा तो आपको वहाँ पर contrast बता रहा है if तो आपको opposite word यूज़ करना पड़ेगा seldom negative है तो ever यहाँ पर positive word कर दिया और seldom के साथ the or है तो आपको वहाँ पर ever का यूज़ नहीं करके आपको क्या यूज़ करना पड़ेगा never का यूज़ करना पड़ेगा clear है तो seldom के साथ if होगा तो ever आएगा वो seldom के साथ or होगा तो never आएगा topic आपके conjunction का एक rule है तो देखो question इस तरीके से भी बन सकता ह कि आप इस तरीके से भी change कर सकते हैं जिसे seldom आ रखा है और seldom के साथ if लगा करके आपको वहाँ पर आगे never दिया हुआ हो तो आप यहाँ if की बजाए आप यहाँ पर or करके भी sentence को सही कर सकते हैं तो और की बजाए आप क्या कर सकते हैं if का use है वो करें clear है तो दो sentence आपको यहाँ पर ध्यान रखना है तो ever और never का change भी किया जा सकता है वो sentence पर depend करता है कि कौन से पार्ट में गलती सुधार है ताकि sentence आपका correct हो रहा है और दूसरी बात ध्यान यह रखना है कि seldom और never आएगा तो और लगाना होगा क्योंकि और के दोनों तरफ आ दूसरी बात यहाँ पर बहुत ज़्यादा important यह है कि negative word है आपके seldom or never तो आपको sentence में inversion करना पड़ेगा यहाँ आपने sentence में inversion नहीं किया तो वो sentence आपका गलाच चला जाएगा तो तरफ पार आपको यहाँ पर अज़िए आपको कह दिया कि इस तरह आपको कह दिया कि सी can play इस तरह आ गया तो अब यह गलत हो जाएगा आपको क्या करना पड़ेगा seldom if ever और seldom or never के बाद आपको sentence में inversion करना है तो क्या करोगे यहाँ पर आपको can पहले करना है सी बाद में करिएगा और play मतलब आपको inversion करना पड़ेगा सेंटेंस inversion का मतलब यह नहीं है कि sentence question mark या कोई question टाइप question बन गया ऐसा नहीं होता है कि बल सिंपल और आपका सरल सा sentence होता है clear है देखते हैं example देखो किस तरह के से आएगा आसान question है देखिए question क्या दिया हुआ है seldom or ever have I turned a beggar away without giving him some arms यह question बार बार पूछा जाता है sentence की language भी यही रखता है इसी question को कई बार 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 पूछ लिया गया है देखो यहां क्या किया हुआ हुआ है पहली बात तो आप देखो कि seldom or ever किया हुआ है और आपने sentence में inversion कर रख है inversion ठीक है have I turned किया हुआ है inversion में कोई दिक्कत नहीं अब एगर अभी without without आपने प्रेवजिशन यूज कर लिया तो प्रेवजिशन के बाद आने वाली verb हमेंसा ing वाली form में होती है तो without giving हो गया without give कर देख गलत हो जाता है without giving him some arms ठीके इसमें कोई दिक्कत नहीं यहां पर आ seldom के साथ if लगाकर ever भी लिख सकते हैं और better यह रहेगा कि आप यहां पर seldom के साथ or लगाकर never लिखिएगा यह better रहेगा ever की बज़ाय आप इसमें never करिएगा तो sentence आपका ज़्यादा meaningful रहेगा देखो तो कौनसा SSCGL Men's 2013 के अंदर यह आपका question पूछा गया ठीक है na seldom or ever or seldom or never का meaning में थोड़ा सा अंतर होता है seldom if ever का मतलब होता है कि कभी कबार ऐसा हो सकता है seldom or ever का मतलब होता है कभी कबार ऐसा काम कभी कबार हो सकता है अलांकि मैंने ऐसा कभी नहीं किया और कभी कबार कोई गलती से कभी हुआ है तो ऐसा हो गया होगा आपने दी बोला कि seldom if ever इसका मतल मतलब हो गया कि मैंने कभी जहां तक मुझे याद है कि मैंने ऐसा कभी नहीं किया कि बिना मैंने किसी विकारी को बिना विक्सा दिये मैंने कभी घर से नहीं बगया मिस आपको याद नहीं कभी कबार ऐसा हुआ हुआ तो हो गया होगा लेकिन ऐसा ज्यादा तर नहीं हुआ औ a beggar away without giving him some alms इसका मतलब हो गया कि कभी नहीं जहां तक मुझे आदे कि मैंना ऐसा कभी नहीं किया no never कहते है न इसलिए मतलब आप कहे लिए कि कभी भी ऐसा नहीं हुआ है ठीक है न तो without giving him some alms एक बात यहां पर ध्यान देना alms भिक्षा आपको यहां plural आपको वहाँ पर any का इस्तमाल करना होता है लेकिन इस sentence में यहां पर हम any use नहीं कर सकते हैं आपको some ही use करना पड़ेगा some alms यहां any का इस्तमाल आपका गलत हो जाएगा ठीक है चलिए next question को यह पढ़ते हैं seldom if ever फिर आपने sentence seldom if ever आपने correct कर दिया फिर कह रहा है कि nature does operate क्या enclosed and separate compartments तो क्या गलती है sentence के अंदर question पूछा गया SECGL pre 2016 के exam के अंदर क्या गलती है कि आपने seldom if ever तो सही लिख दिया इसमें कोई problem नहीं है यदि वहां और होता तो never करते अन्य था आपने if ever ठीक है अब इसके बाद क्या nature does operate यहां पर क्या कल दिया आपने inversion नहीं किया तो आपको यहां पर inversion करना पड़ेगा कि does को आपको यहां पर पहले करना पड़ेगा does और does के बाद आपने लिखना होगा nature और फिर आपको लिखना पड़ेगा operate आपको पता होना चाहिए कि do does और did के बाद आने वाली वर्ब हमेशा first form होती है हमेशा वो plural होती है clear है चलो हैना कितना आसान rule है आपका बड़ा सरल सा एक symbol सा rule है रूल को बहुत सरल तरीके से पढ़िएगा और इसके छोड़ छोड़ आप notes भी बनाईएगा एक एक rule लिखिएगा rules के साथ उसी कब आप देखो क्या आना चाहिए इसमें question number 3 की और पढ़ते हैं अब seldom के साथ if आएगा तो आप never never का use करना पड़ेगा लेकिन आगे क्या कर दिया आपने कि have I sent a beggar away without giving him something बस क्या किया इस sentence के अंदर some arms की जगे something कर दिया sentence को वहीं गुमाख फिरा के वापिस वही sentence को आप बना दिया मैंस एक्जाम 2014 में पुछा था क्या पुछा कि seldom if never आगे have I sent a beggar यहां तो आपने सही कर दिया अब करें क्या यहां पर आप never की जगे ever करें यहां पर if की जगे और करें दियान रखना जब भी कभी ऐसा sentence आता है तो never और ever को change करने की बजाए यदि वहां पर आपको conjunction को change करने की बात हो तो आप वहां पर conjunction change करें यदि यहां पर I have होता तो ज़रूरी हम इसमें क्या करते कि इसमें ever करके हम इसमें have I कर देते लेकिन यह never have I एकदम सही लिखा हुआ है तो यहाँ पर आपको if की बजाए आपको or कहना पड़ेगा seldom or never देखें जहां तक conjunction change करने की बात आती तो आपको conjunction ही वहाँ पर change करना है यह if ही आपको change करना पड़ेगा clear है अब बाद में करते हैं जब यह और यहाँ पर सही होता है और यह दी सही बैठे तब ठीक है ना चलो question number fourth की और बढ़ते हैं क्या कह रहा है sentence आप से कि seldom or ever have I tried my best of defend my friends who are after or guilty to some extent क्या इस sentence में क्या गलती होनी चाहिए देखो यहाँ पर ever have I tried आपने सही लिखा हुआ है और seldom or ever लिखा हुआ है क्या करना होगा seldom or ever की बजाए आपो कहना पड़ेगा seldom if क्या कहोगे seldom if ever ठीक है ना तो seldom के साथ if आएगा तो ever लगाना है और और आने पर आपको क्या never आने पर आपको और लगाना है तो seldom if ever have I tried my best of defend ठीक है ना my friends who are after or guilty to some extent क्लियर है चलिए तो दो रूल अभी तक हमने पड़े हैं एक simple सा रूल हमने पड़ा पहला although और दो का use बस simple सा रूल आपको ध्यान लखना है कि although और दो से sentence start होगा inversion आपको वहाँ पर नहीं करना है और आगे हमें but का use नहीं करना है आप यट लगाई या कोमा लगाई इस तरह का simple सा रूल बन गया इसी तरीके से इसके पहले second जो रूल है कि seldom के साथ if आने पर ever लगाना है और और आने पर never लगाना है यह हो गया फिर दूसरी बात सब भी seldom if ever या seldom or never से sentence start होता है तो आपको sentence में inversion करना है यह दो बात हैं आपको यह वहां पर द्यान रखनी होगी ठीकर ना चलो बढ़ते हैं अपने तीसरे rule की ओर देखको अगला law क्या है आपका देखें अगला रूर भी एक आसान सा rule है देखो रो निए रहे हैं कंजंक्छन है आपका weather, connection क्या है? weather, देखो, weather के साथ में क्या होता है? weather के साथ कभी भी त्यान रखना end not का इस्तमाल नहीं होता, कभी भी, weather के साथ कभी भी end not का इस्तमाल नहीं होता, weather के साथ या तो और आता है, या और नोट आता है, weather के साथ या तो हम और यूज़ करते हैं, या आप और नोट weather or weather or not weather के साथ end not का इस्तमाल है वो आप कभी ने करें weather or और weather or not inversion नहीं होगा ऐसा नहीं कि weather से send start करे हो तो आप वहाँ पर inversion कर दें inversion आपको नहीं करना है weather लिखा है weather के बाद में end not नहीं या तो और लिखे या आप or not करिए वो सकता है आपको weather के बाद में आपको or की बजाए आपको end भी लगा के दे सकता है तो weather के साथ end का use नहीं होता है और का use होता है और आगे आप क्या end not नहीं बलकि or not का use है वो करेंगे एक तो यह simple rule एक ध्यान लखना की sentence के अंदर पीच में आपको इस तरह if लगा के दे देगा तक है और आगे आपको sentence के अंदर क्या करेगा और या मालो आपको or not लगा के दे देगा द्यान लखना sentence में conjunction pair क्या होता है क्या if के शाथ और या if or not होता है नहीं और or not किस के साथ आता है weather के साथ आता है तो आपको यहाँ if की वज़ाए क्या लिखना पड़ेगा weather यूज़ करना होगा है ना कितना आसान सा सवर चेकर बहुत सिंपल है आपको यहाँ पर और या और not दे रखा है और यहाँ पर आपको if लगा के देगा तो if की वज़ाए आपको क्या लगाना होगा weather लगाना होगा clear है तो पहली बात ध्यान रखने है कि weather के साथ कभी भी आपको end या end not नहीं बलकि or or not का इस्तमाल करना है first one और second one आपको यह ध्यान रखना है कि जब if के बाद or या or not दे रखा है sentence में तो if की बजाए आपको वहाँ पर weather का use करना है ठीक है ना अलांकि weather or or weather or not का बहुत बड़ा rule और बहुत अच्छे-च्छे इसके concepts है देखे ना चलिए उनको हम आगे किसी वीडियो में पढ़ेंगे यहां सिप हम के बल सिंपल सिंपल हम जो मैं थड़ है वो बता रहा हूं मैं आपको देखो हाँ इस question को करिए देखो क्या होगा I will go there to help her come with me whether you come with me and not क्या कर दिया है सेंटेंस के अंदर कि आपने यहां पर weather को यूज किया है और weather के बाद आपने क्या कर दिया यहां पर and not लगा दिया तो दियान रखना कभी भी weather के बाद and not नहीं आएगा यहां पर आपको करना पड़ेगा or not क्या कोगे or not तो I will go there to help her आप करें कि मैं उसकी साहता करने के लिए जाओंगा come what may come what may का मतलब होता है चाहे कुछ भी हो जाए come what may चाहे कुछ भी हो जाए आपकर I will go there to help her come what may आपकर चाहे कुछ भी हो जाए मैं उसकी साहता करने के लिए वहां पर जाओंगा whether you come with me or not चाहे तो मेरे साथ आओ या नहीं ठीक है न यह कहना चाहरा है अगला सेंटेस देखो she asked me if he would give her money or not देखो इस सेंटेस में क्या कर दिया यहां पर कि आपने यहां सेंटेस में conjunction if लगा रखा है और इसके बात में आपने क्या कर दिया यहां पर or not लगा रखा है तो ऐसा हम नहीं कर सकते कि if को रख करके वहां or not को ही हटा दें ऐसा हम नहीं कर पाएंगे or not और यहां or not को हमें सेंटेस में रखना पड़ेगा और गलती क्या होगी कि यहां if को हटा करके if की बजाए हमें लिखना पड़ेगा whether तो see asked me whether he would give her money or not तो whether के साथ या तो और आता है या आपको और not का यूज़ करना है देखो देखिए next question किस तरीके से पूछा गया देखिए question पूछा गया SSECGL Men's 2019 के पेपर में एक question पूछा गया क्या question है आपका I sell by this book if you like it or not या क्या कर दिया if you or like it or not लगा दिया अब or not को तो हम माटा नहीं सकते rule क्या कहता है आपका कि और या or not आता है तो आपको if नहीं if की वज़ाए आपको वहाँ पर weather का इस्तेमाल करना होगा clear है तो देखें कौन से पार्ट में आपकी गलती है this book सही है आपके sentence में or not भी sentence में सही है I sell by भी sentence में सही है if you like it आपके sentence में गलत हो रहा है तो आपके sporting error का question है तो या if you like it की बज़ाए हमें कहना पड़ेगा whether you like it चा कहना पड़ेगा whether you like it whether you like it आप कहना चारे हो sentence में I sell by this book whether you like it or not ठीके न चाहे तुम्हें पसंद हो या ना इससे कोई फरक नहीं पड़ता, मैं इसके ताब को खरीदूंगा, तो आप कहरें कि I sell by this book, whether you like it or not, ठीक है न, बहुत आसान, कितना सरलसा question है, आपका मेंस एक्जाम 2019 में पूछा है, अगला question क्या है, देखिए, although the school lunch passed the legal standards, उसके बाद कोमा लगा रखा है, although के बाद में कोमा या आपको यच का यूज करना होता है, बट बगरा कुछ भी नहीं है, तो कोमा लगा रखा है, इसमें कोई दिक्कत नहीं, फिर आगे क्या के दिया, or not, it's healthy is debatable, क्या गलती हो रही है sentence में, अब यहां fill in the blanks में, आप क्या फिल करेंगे, देखो, अब यहां or not लिखा हुआ है, तो आपने एक तो weather लिख दे, weather यह तो मौसम होता है, यह weather तो क्या होता है, मौसम होता है, उसे हम कहते है, weather, if का use or not के साथ हम नहीं कर सकते, obviously either का use भी और के साथ होता है, or not, either के साथ और आता है, ना कि or not आत तो यह weather भी नहीं आएगा, if भी नहीं आएगा, क्या use करना पड़ेगा, आपको weather, तो sentence बन रहा है कि, although the school lunch passed, the legal standards, weather or not, it's healthy is debatable, clear है, question पूछा गया, SSECGL, pre-2017 के exam के अंदर, clear है, जब भी कभी एक बात ध्यान देना, जब भी आप घर पे पढ़ते हो, जब भी कोई भी एक rule बढ़ते हो, तो यह बात आप ज़रूर ध्यान में रखो, कि SSEC के पूराने जो पेपर्स, आपके previous year के questions हुए है, उनके अंदर, जितने भी पेपर्स आपके हुए है, उनमें यह question कप पूछा गया, यह आपको पता होना बहुत जरूरी है, reference के लिए बहुत जरूरी है, क तो वो rule याद करना उतना ही आसान हो जाता है, clear है, चले, देखो अगले question की और बढ़ते हैं, क्या लिखा हुआ है, you must go to the book pair, if you are liking it or not, देखो, सेम तरीका पूछा इसने, और आगे क्या कर दिया, इसने or not कर दिया, और if you are liking it or not, तो if की बजाए आपको क्या कहना का whether, और एक दूसरी बात यहां पर यह भी लिखनी पड़ेगी, like एक stative verb है, if you are liking के बजा, if you like आपके यह, वो sentence आपका सही रहेगा, तो you must go to the book fair, whether you like it or not, तो आपको क्या कहना पड़ेगा, if you like it गलत हो गया, although you are liking it गलत है, whether you have liked तो आपने tense ही चेंज़ कर दिया, whether you like it, क् होगे, whether you like it, like एक आपकी stative verb है, stative verb वे verb होती है, जिनको हम ing वाली form में change नहीं कर सकते, आप ऐसा नहीं कह सकते है कि I am liking you, आपको कहना पड़ेगा I like you, ना कि I am liking you, तो इस तरीके से आपने sentence में कह दिया कि you are liking it, तो you are liking की बजाए आपको कहना पड़ेगा you like it, क्या कहना प you like it or not, इस तरीके से आपको कहना पड़ेगा, तो question में आपको क्या करना पड़ेगा, sporting, आपके sentence improvement question में कौन सा option लेना पड़ेगा, कि whether you like it or not, question पूछा गया, SSECGL pre-K exam में 2019 का जो pre-K exam आपका हुआ है, इसके अंदर question को पूछा गया है, clear, आसान है न, बहुत simple है, बहुत स बढ़ते हैं अपने अगले rule की तरफ, देखो, क्या rule है, देखो, एक बहुत ही आसान, एक simple सा rule है, देखो, जो आपने भी कई दफा पहले पड़ा है, बार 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 ये exams में भी पूछा जाता है, देखो, एक बोड़ा ही सरल सा rule है, देखो, word है last, last का मतलब भी होता है, ठ हो जाए, कहीं ऐसा न हो जाए, इसका मतलब भी होता है, कहीं ऐसा न हो जाए, जैकर result close में इस्तमाल होता है, second close में आप last का इस्तमाल करते हो, तो एक बात तो ध्यान रखना कि कहीं ऐसा न हो जाए, sentence जो आपका बनता है, ये खुद ही अपने आप में last negative होता है, तो एक तो last के साथ आपको not का इस्तेमाल नहीं करना है second last के साथ जो model use हैं वो क्या है कि आपको वहाँ पर would लगा के दे सकता है आपको put लगा के दे सकता है इस तरह will लगा के दे सकता है आपको might लगा के दे सकता है तो ध्यान रखना आपको इन से लेस्ट के साथ आपको model यूज़ करना पड़ता है should और should के साथ वह की कौन सी वाली form first form इस तरीके से आप यूज़ करते हैं कोई भी whatever first form आपकी आती है तो should का यूज़ करना है चीक है ना तो last के साथ आपको not use नहीं करना एक तो negative use नहीं करोगे और second बात आपको इध्यान रखनी है कि आपको यहाँ पर जो would, could, will, might जो यूज़ एसा नहीं करोगे आपको should का use करना है लेकिन should का use भी optional होता है should का use भी क्या है? optional है चीक है ना आप use करें तो भी ठीक है और बिना should के भी आप sentence है वो बना सकते हैं चीक है ना देखो जैसे आपने एक simple सा sentence बनाया कि आपने का sentence में कि work hard work hard less you less you should fail अब आपने sentence कह दिया कि work hard less you should fail चीक है ना इसका मतलब क्या कि कटीन मेहनत करो कहीं ऐसा न हो जाए कि तुम fail हो जाओ तो आगे should के साथ आपने वर्ब की first form यूज कर दी अब क्या यहां should की जगे would could might वगेरा आप यूज नहीं कर सकते चीक है ना इस sentence को आप ऐसे भी लिख सकते हो आप sentence को इस तरीके से भी लिख सकते हो कि work hard last you और यहां पर आप वर्ब की सीधी first form का इस्तमाल भी कर सकते हो यहां जो should use करते हैं वो optional होता है आप should use भी कर सकते हैं और बिना should के भी sentence हो बना सकते हैं तो दो चीज़ें आपको यहां पे विसेस तर ज्यान रखनी हैं पहली बात आपको last के बाद not का use नहीं करना है यदि माल लो यहां पर should not fail होता तो वो गलत हो जाता है एक तो not नहीं लगाना है second बात आपको वहां पे should का use करना है जो की optional है ठीकिन would could वकरा कुछ भी नहींगा सुड आएगा और वो भी optional लगाओ तो भी ठीक है नहीं लगाओ तो भी ठीक है आप सीधे verb की first form से भी इस्तेमाल कर सकते हो एक बात यहां पी ध्यान रखना कि last भी अपने आप में negative होता है तो इसके बात भी आपको यहां पर inversion नहीं करना है तो last मतलब होता है कहीं ऐसा नहों जाए तो last का use करो के तो आगे should या आपकी first form लगाते हैं देखो question किस तरीके से पूछा जाता है देखो the teacher said to the students क्या कह रहा है कि go through the chapter as many times as possible और बिस्ति आपको क्या करना है यहां पर last आपने लगा दिया तो वुड की बजाए आपको यहां पर लिखना पड़ेगा should तो the teacher said to the students go through the chapter as many times as possible तो यहां go through का मतलब क्या होता है पून रूप से check करना entirely start से लेकर end तक आपकर पूरे पूरे chapter को तूपढ़ ले go through हो जा मतलब पूरे पूरे chapter को check कर ले तीक है न यह कहना चाह रहा है देखो अगला question देखो क्या कह रहा है आपसे कि I'll not go to the party lest you will promise to accompany me इस sentence को देखना question पूछा गया man's 2019 के paper में क्या question है देखो I'll not go to the party अब आपने कहीं लेस्ट यू विल पहली पात तो लेस्ट जब लगाते हैं तो उसके लेस्ट की जगे हमें दूसरा को यूज करना पड़े अब until आपने यूज कर जा until के साथ भी should का यूज model का यूज हम यहाँ पर नहीं करेंगे if के साथ भी आप will का यूज नहीं कर पाओगे जो if होता है when है आप इस तरीके जो यूज करते है as soon as वगरा तो इनके साथ आपको किस का यूज मलब model का यूज है वो आपको यहाँ पर नहीं करना है तो बचा कौन सा यहाँ पर unless बच गया तो यह unless का आपका रूल है question में आपको last के साथ will लगा के दिया option में less नहीं आपको unless का sentence बना दिया कि I will not go to the party unless you promise to accompany me ठीक है न या आपके यदि तु मेरे साथ चलने का बादा ना करे तो मैं इस party में नहीं जाओंगा तो आपको यहाँ पर क्या लगा दिया if not के sense को आपने unless से लिखा हुआ है रूल है आपका unless का यह unless का रूल हम पिसले वीडियो में पढ़ चुके हैं ठीक है न चलो देखो next बहुत सरल है इस रूल में कोई ज़्यादा problem नहीं है बहुत सरल सा रूल है सब generally आप लोग वाकि रहा हो तो अपी ठीक है ठीक है ठीक है ना जैसे माल एक सरल सा जो जगे जगे देखो ही लिखा होता है आपने कहीं पढ़ा होगा जैसे की कि जाम लिख दिया कि जॉन्ट लाब बेबी लास्ट यूव शुट प्यूट कि यह लिखा हुआ है कि डॉन्ट लाब बेवी लस्ट लगा दिया लेस्ट के साथ आपने सुप के साथ वर्प कोनजी वाली फस्ट वर्म फस्ट लगा दिया मोडल अपने साथ हट यूज first form का use करता है यह बाद ध्यान रखिएगा ठीक है न तो don't laugh baby last you should fall in love क्या मतलब हो है sentence का कि हस्मत बगली प्यार हो जाएगा ठीक है न तो आपने यहां पर sentence में क्या किया है last लगाया है और last के बाद में आपने should का use किया है और should के साथ first form आपने should नहीं लगा करके सीधा भी sentence कह सकते हो कि don't laugh baby last you fall in love आप इस तरीके से sentence से वो सीधा बना सकते है clear है चलिए ओके बढ़ते हैं अगले rule की और देखो next rule क्या कहता है आपसे देखो सरल सा rule है इसमें भी देखो एक बात ध्यान देना इदर अगला rule क्या है एक आपको sentence में क्या करेगा इस तरह wanted to know आएगा ये question काफी पूछे जाने वाले question में से एक है देखो wanted to know और wanted to know के बाद में वो क्या कर देगा आपको यहां पर that लगा के देगा दियान रखना कभी भी wanted to know के बाद that का यूज नहीं होता है या तो हमें if का यूज करना है और या आपको weather यूज करना है जब भी कभी दियान रखना कि if और weather में से आपके पाद चोईस आजाए कि इन दोनों में से कौन सा लिखें तो हमेशा weather को आप preference दीजिएगा तो wanted to know जब आएगा तो उसके बाद आपको that का यूज नहीं करना है या तो if यूज करोगे या weather यूज करोगे clear हैं? ओके तो एक तो ये चीज दियान लखना आपको पर एक दूसरा सबसे important चीज हैं देखो कि जब भी कभी देखो आप कभी भी sentence के अंदर जब भी कभी कोई WH word लगाते हैं जिस तरह मालो आपने ये why कह दिया, आपने which कह दिया, आप इस तरह किसे when कह दो, जा कोई भी इस तरह आपने WH word का इस्तेमाल कर दिया, तो दिहान रखना कि WH word का इस्तमाल करते हो तो उसके पहले क्या यूज नहीं कर सकते इस तरह that का यूज नहीं करना है आपको if का यूज नहीं करना है और नहीं आपको इस तरह weather का यूज करना है तो WH word से पहले that if या weather का इस्तमाल आपको नहीं करना है हमने इससे पहले रूल पढ़ा था कि सेंटेंस के बीच में यदी कोई इस तरह डबलो एच वर्ड का इस्तमाल होता है तो उसके बाद कभी भी इनवर्जन आपको नहीं करना है इस तरह से यदी मालो इसके बाद में आपको इस तरह इनवर्जन लगा के मालो कि मालो आपको could see और आपने के जग गो इस तरह आ जाए तो आपको inversion हटाना है क्योंकि sentence के बीच में WH word conjunction का काम करता है और वहाँ पर आपको किसी भी तरह का inversion है वो नहीं करना है यह हमने rule पहला ही पढ़ा था तो इस तरह जो WH word है उसके पहले आप that का use if का use या weather का use आपको नहीं करना है clear है इसी तरह के से if और weather आता है तो उसके पहले भी that का use करके आपको दे दिया जाता है तो वो भी आपको ध्यान लगना है तो ध्यान लगना इस तरीके से आपको if लगा देगा और if या weather आपको लगा देगा और if और weather से पहले भी आपको that लगा के error दी जा सकती है तो दियानक न, if or weather के पहले भी आपको that का यूज़ यूज़ वो नहीं करते हैं वो that or if का यूज़ साथ में होता है लेकिन वो एक conditional sentence होता है चाहिए तब जाकर कि that or if का यूज़ साथ में होता है अन्य था, if or weather से पहले आप generally that का इस्तमाल ना करें और इसी तरीके से जिसे हमने उसमें पढ़ा, इसी तरीके से आपने इस तरह can see आप inversion नहीं कर सकते, इसमें भी inversion आपको हटाना पड़ेगा, आपको कहना पड़ेगा see can clear हैं, तो यहां दो आसान से सवाल हैं आपके पास कि wanted to know के बाद में कभी भी आपको that यूज नहीं करना है, या तो if आएगा, या आपको whether यूज करना है you wanted to know, जिस तरह हम ask वाला, जो indirect speech में ask वाले sentence होते हैं, questions वाले sentence होते हैं, उसका substitute हैं किसी ask to me, या see wanted to know, meaning दोनों का same रहता है, clear हैं, तो आगे if या whether का इस्तेमाल करते हैं, ना कि आप वहाँ पर that का यूज करें, और if और whether से पहले भी that का यूज नहीं करना है, ना ही किसी that का यूज नहीं करना, ठीक है ना, एक जरूर है कि that से पहले that if का यूज जरूर साथ में होता है, यदि आगे कोई conditional sentence होता है, उस condition में वो भी rule हम पढ़ेंगे, ठीक है ना, किस तरह that if का यूज एक साथ होता है, ओके चले, आगे बढ़ते हैं, देखो, question किस तरह के से बनत for the post of president, आगे sentence आपने correct किया हुआ है, लेकिन wanted no के बाद में आप यहाँ पर that का use नहीं करते हैं, या तो if का use करेंगे, या whether का use करेंगे, sentence में देख लो, कहीं कोई और या और नोट तो नहीं है, यदि sentence में और या और नोट हैं, तो फिर यहाँ पर आप if नहीं लगा सकते ह आपको वैदर ही लगाना पड़ेगा, तो आपने के यह sentence he wanted to know if या whether she had been selected for the post of president, ठीक है ना बहुत आसान है, अगला question देखो क्या है, यह direct indirect के अंदर पूछ जाने वाले बहुत ही आसान सवाल है, देखो, he asked me that why I was not preparing for the civil service examinations, यहाँ पर क्या कर दिया, why के बाद में आपने I was, inversion हटा रखा है, इसका मतलब यह sentence तो यहाँ पर तो correct हो गया, लेकिन गलती क्या हो रही है, कि इस डेबली एच वर्ड से पहले आपने यहाँ पर that लगा दिया, तो कभी भी धियान रखना, ऐसे sentence के बीच में जो डेबली एच वर्ड आता है, if आता है, या whether आता है, उसके बहुत सारे rules हैं आपके, ठीके ना, ओके तब तक के लिए, call today, bye bye